Hello friends, good morning. आज के इस वीडियो में बात करते हैं ग्लोसाइटिस, यानी glossitis is the inflammation of tongue. जीभ के सूजन को ग्लोसाइटिस बोलते हैं। ग्लोसाइटिस काफ़ी लोगों में देखा जाता है। तो आज के वीडियो में यही हम लोग समझते हैं कि इसके कारण क्या हैं और जिनको ग्लोसाइटिस हो जाए वो करें क्या और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट क्या है। तो देखिए, जब जीभ के दोनों किनारे हैं ना, जैसा फिगर में दिख रहा है, उस पर दांतों के निशान पड़ गए हैं। इस बीमारी में जीभ का आकार सामान्य से थोड़ा बड़ा हो जाता है, जिस वजह से दांतों का दबाव जीभ पर पड़ने से निशान बन जाता है, यानी टीथ का इम्प्रिंट टंग पर आ जाता है, यानी दांतों का दबाव जीभ पर दिखने लगता है और इसी अवस्था को क्या बोलते हैं, ग्लोसाइटिस बोलते हैं। तो देखिए, जो ग्लोसाइटिस है ये इंडिकेटर है कि शरीर में कुछ अनियमितता है। जब दांतों का निशान जीभ पर पड़ने लगे तो इसका मतलब जीभ अपने सामान्य आकार से बड़ी हो चुकी है और इसी अवस्था को ग्लोसाइटिस कहते हैं। तो ग्लोसाइटिस का ट्रीटमेंट आसान है, बस ये पूरा वीडियो आप अंत तक देखिए, पूरी बात ठीक से समझ में आ जाएगी कि ग्लोसाइटिस होती क्यों है और क्या करना है आपको। तो सामान्य कारण की अगर बात किया जाए तो सबसे प्रमुख कारण है बी ट्वेल्व की कमी। जो विटामिन बी ट्वेल्व है उसकी कमी हो जाती है तो जो स्वाद कलिकाएं हैं उसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट होने लगता है, सूखने लगती हैं इस तरह से। तो पहला सिम्टम्स है विटामिन, पहला कारण है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी। दूसरा है अधिक समय तक अपच या पाचन संबंधी समस्या बने रहना। और तीसरा है थायराइड हार्मोन की कमी। चौथा डिहाइड्रेशन और पांचवा एंजाइटी, तनाव ना, तो तनाव, मेंटल स्ट्रेस, एंजाइटी, तो ये सब प्रमुख कारण हैं ना। तो देखिए आपको करना क्या है, क्या करें अगर जीभ पर दांतों के निशान पड़ जाएं, इम्प्रिंट आ जाएं, तो आपको घरेलू दिनचर्या को बैलेंस रखना है। दिनचर्या आप बैलेंस रखेंगे तो जो भी ट्रीटमेंट लेंगे बहुत अच्छे से रिस्पॉन्ड करेगा। तो दिनचर्या नियत रखें, खाने सोने जगने का टाइम निर्धारित करें, मौसमी फल और हरी सब्जियों का सेवन प्रचुर मात्रा में करें, पालक, चौराई, मेथी का सेवन अधिक मात्रा में करें। तो इनके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व के कंपोनेंट्स भी पाए जाते हैं और इसके अलावा ओमेगा थ्री फैटी एसिड जैसे और लाभदायक कंपोनेंट्स पाए जाते हैं। तो इस तरह से दिनचर्या को संतुलित रखना ज़रूरी होगा और रात को सोने से आधा घंटे पहले एक गिलास गुनगुना ज़रूर दूध ज़रूर पिएं। सौंठ का चूर्ण आधा चम्मच प्लस थोड़ा सा गुड़ मिलाकर भोजन करने के बाद खाएं, पाचन शक्ति मजबूत होगी। दो लौंग पीसकर उबलते हुए एक कप पानी में डालें और ठंडा होने पर पी जाएं। तो देखिए यहाँ पे छः चीज़ें बताई गई हैं, तो उसमें से जो आपको खा यूज़ करना है तो केवल एक दो कोई भी यूज़ करिए। तो इस तरह से आप घरेलू उपाय कर सकते हैं ताकि ट्रीटमेंट अच्छे से रिस्पॉन्ड करे। इनिशियल स्टेट में ठीक हो जाएगा, दवा की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अनफॉर्चुनेटली जिनको ठीक नहीं हो पाता उनके लिए होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेना होगा। तो होम्योपैथिक की सुपर दवा है, हर एक होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आसानी से अवेलेबल है। पहली दवा है मर्क्यूरियस थर्टी की दो बूंद सुबह जीभ पर रखें। दूसरी दवा है पोडोफाइलम थर्टी की दो बूंद शाम को जीभ पर रखें। और तीसरी दवा है चिलिडोनियम क्यू मदर टिंचर आता है कि बीस पंद्रह बूंद एक कप पानी में डालकर तीन बार पिएं। तो चिलिडोनियम जो मदर टिंचर है उसका पंद्रह बूंद एक कप पानी में डालकर तीन बार पिए। तो इन तीन दवाओं से दिनचर्या को संतुलित रखने से, विटामिन बी ट्वेल्व युक्त फूड सप्लीमेंट लेने से आपकी जो ग्लोसाइटिस की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। तो देखिए ग्लोसाइटिस तो एक छोटी सी समस्या है, लेकिन कई अन्य समस्याओं को उत्पन्न कर देती है, क्योंकि जीभ का आकार थोड़ा सा बड़ा हो गया है, जो उस पर स्वाद कलिकाएँ हैं अगर उनमें सूजन आ गई है तो खाते समय सलाइवा कम मात्रा में या उचित मात्रा में नहीं बनेगा, तो इस तरह से पाचन भी डिस्टर्ब हो जाता है। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा, जानकारी समझ में आई तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करना एकदम आसान है, नीचे जो रेड कलर की बटन दिख रही है ना उसको दबा के आप काला कर दीजिए तो सब्सक्राइब हो जाएगा। और जब सब्सक्राइब हो जाएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे और इसी तरीके की और जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो आप हमसे जुड़े रहें और जानकारी पाते रहेंगे।